समर सीज़न स्टार्ट हो चुका है। चलिए बनाते हैं होममेड Strawberry Icecream. इसे बनाना बहुत ही आसान है गाइस, घर पर आप लोग इसे बहुत ही कम चीज़ों से बना सकते हैं। यहाँ पर बाउल में हमने व्हिप क्रीम ले ली है एक कप। इसे हम लोग थोड़े से सॉफ्ट फिक्स आने तक बीट कर लेंगे, ज़्यादा नहीं, बस पाँच छः मिनट इसे लग जाते हैं। इसके अंदर डाल देंगे एक चौथाई कप कंडेंस मिल्क। चाहे तो घर का बना हुआ कंडेंस मिल्क भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। और आज हम लोग Strawberry Icecream बना रहे हैं तो इसमें जाएगा strawberry crush one fourth cup और थोड़ा सा स्ट्रॉबेरी एसेंस भी। आप चाहे तो इसमें ना थोड़े सी जो फ्रेश स्ट्रॉबेरीज है उन्हें भी क्रश करके डाल सकते हैं। चलिए मिक्सचर हमारा आइसक्रीम का तैयार है। यहाँ पर इसे डाल देते हैं किसी भी तरह के प्लास्टिक के आइसक्रीम के डब्बे में और इसे पूरे 24 घंटे के लिए हम लोग फ्रीजर में सेट करते हैं। दूसरे दिन यानी कि 24 घंटे के बाद हमारी परफेक्ट Strawberry Icecream एकदम आइसक्रीम पार्लर जैसी, मार्केट जैसी आइसक्रीम यहाँ पर तैयार हो जाती है। आप लोग इसका टेक्सचर देख सकते हैं और टेस्ट तो बहुत ही बढ़िया है। ट्राई जरूर करना ये रेसिपी।